नमस्कार दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बावासीर के लिए आसनों का अभ्यास कराएंगे सिर्फ चार आसन जिन से आप अपने बावासीर पाइल्स की समझ्चा को क्योर कर सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको अभ्यास कराते हैं जादे समय ना लेकर चलिए सर्वांग आसन के लिए सबसे पहले कमर के बल लेड जाए दोनों हास साइड में लगे हुए दोनों एड़ी पंजे मिले हुए साइड भरते हुए धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को 90 डिग्री लेके जाएं साइड छोड़ते हुए दोनों पैरों को पीछे लेके जाएं सर की तरफ हलासन में अब यहीं से धीरे धीरे अपने दोनों हाथों को उठा कर अपने कमर पे रखें स्टेंड बनाये अच्छे से और सांस भरते हुए धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को उपर की तरफ लेके जाएं सर्वांगासन में खीचें उपर की तरफ दोनों पैरों को पाइल्स की प्रॉलम के लिए पहला आसन सर्वांगासन इस आसन को कम से कम स्टार्टिंग में आप 10 से 15 सेकेंड आपको होल्ड करना है सांस को नहीं रोकना है नॉर्मल सांस लेते रहें चोड़ते रहें और जिन लोग को सर्वाइकल की प्रॉलम होती है वो इस आसन का भ्यासना करें चैले धीरे धीरे वापस लेके हैं अपने दोनों पैरों को हलासन में सांस छोड़ते हुए अपने हाथों को दोनों को जमीन पर रखे धीरे धीर सांस भरते हुए 90 डिगरे लेके हैं अपने पैरों को वापस वो सांस छोड़ते हुए जमीन की तरफ लेकर जाएं पहला आसन दूसरा आसन पवन्मुक्त आसन करेंगे फाइल्स की प्रॉलम्स के लिए पहले एक पैर से करेंगे उसके बाद दोनों पैर से राइट लेक को फोल्ड कर लें सांस भरते हुए सांस छोड़ते हुए दोनों हातों के विंगर्स को इंट्रलोग करें और अपने घुटने को पकड़ें अब सांस भरते हुए अपने घुटने को अपनी तरफ खीचें मैक्सिमम जितना खीच सकते हैं और सांस छोड़ते हुए अपने माथे को या चिन को घुटने से लगाएं और यहीं पर नॉर्मल सांस लेते रहें छोड़ते रहें कम से कम 10-15 सेकंड इसासन को होल्ड करना है जिन लोगों को पेट में गैस की समस्य होती वो भी सासन का अभ्यास कर सकते हैं उसके लिए बहुत ही बेस्ट आसन है धीरे देश सांस भरते हुए अपने गर्दन को जमीन की तरफ लेके जाएं सांस छोड़ते हुए अपने दोनों हातों को जमीन पर रखें और सांस भरते हुए पैर को खोल दें अब इसी तरह से इसासन का दूसे तरफ से अभ्यास करेंगे लेफ्ट लेक को फोल्ड करें सांस भरते हुए दोनों हातों की फिंगर्स को इंटरलोक करें और घुटने को पकड़ें सांस भरते हुए अपने नी को अपनी तरफ खीचें और सांस छोड़ते हुए अपने गर्दन को उठा कर माथे को घुटने से लगाएं या चिन को भी लगा सकते हैं जिन लोगों सरवाइकल की प्रॉलम है वो इस आसन में गर्दन को ना उठाएं गर्दन को जमीन पर ही रखना है चले धीरे धीरे वापस जाएं छोड़ दें इस आसन को चले अभी इसका अभ्यास दोनों पैरों से एक साथ करेंगे दोनों पैरों को सांस भरते हुए 90 डिगरी लेके जाएं सीधा यहीं पर अपने पैरों को फोल्ड करें दोनों हातों को लोक करें गुटनों को सांस भरते हुए दोनों गुटनों खीचे अपनी तरब मैक्सिमम जितना खीच सकते हैं और सांस छोड़ते हुए गर्दन को उठाएं और माथे को या चिन को गुटनों से लगा दें और यहीं पर रोक के रखें कुछ देर के लिए यह आसन गैस के लिए बहुत अच्छा है पाइल्स के लिए मी बहुत अच्छा है सांस भरते हुए गर्दन को जमीन पर रख दें और धीरे धीरे अपने हातों को और पेरों को वापस लेकर आएं यह ता सेकंड आसन अब थर्ड आसन के लिए हम आप बैढ़ जाएंगे लेट साइड करवट लेकर उठकर दंड आसन में बैढ़ जाएं धीरी धीरे वज्जर आसन में आ जाएं मैट के पीछे वाले भाग पर अब इसमें आप अपने गुटने खोल भी सकते हैं और गुटने मिला भी सकते हैं दो-तरे से इसका अभ्यास कर सकते हैं इससन को चैल पोज भी कहते हैं ससक आसन भी कहते हैं लंबी खेरी साथ भरने के साथ दोनों हाथों को उपर लेकर जाएं खीचे उपर मैक्सिम जितना कीच सकते हैं खीचना इस्ट्रेस देना कमर को जितना ज़्याद हो से के ऊपर की तरफ खीचें और सांस सोड़ते हुए सामने की तरफ जुकें पूरा जाएं माथा या चिन जमीन से लगा दें जिन लोगों को गुस्सा बहुत आता है वो इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं गुस्य के लिए बहुत बेस्ट आसन है ये और पाइल की समस्या के लिए थर्ड आसन है ये जो कि बहुत ही अच्छा है इसका भी आप कम से कम स्टार्टिंग में दस से पंदरा सेकेंड होल्ड करें और धीरे धीरे इन आसनों का टाइमिंग आपको बढ़ाना है चले सांस भरते हुए दुन कागासन में बैठ जाएं हलका सा पैरों में गैब दें दोनों हाथों को सांस भरते उपर लेके जाएं पहले खीचे उपर मैक्सिमम वहीं से नमस्कार के पोजिशन बनाएं और धीरे धीरे सामने लेकर आएं और आपकी एल्बो गुटने से टेच होनी चाहिए और कमर नौर्मल सांस लेते रहें छोड़ते रहें मलासन चेहरा मुस्कुराता हुआ रखना है हर एक आसन में ताकि उस आसन का आपको अधिक से अधिक लाब मिल सके चैले धीरे धीरे वापस आ जाएं और सवासन में आराम करें आज आपके लिए चार आसन बताए थी हमने जो आपको पाइल की समस्या के लिए बहुत ही लाबकारी होंगे लेकिन याद रहे आसन का जब भी अभ्यास करते हैं तो खाली पेट करें संभव हो सके तो सुबह के टाइम करें अभ्यास आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो का जाए से जाए लोग फायदा उठा पाएं तो अपने दोस्तों को सेर भी करें और अगर आपको कोई भी समस्या होती है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लेखें ताकि हम उस से रेडिट आप तक वीडियो बनाकर जल्दी जल्दी पहुचा सकें तो ठीक है फिर चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक किलिए बाई बाई